हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब फैमिली पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले कक्षा बारह की physics की लास्ट टॉपिक की प्यारे बच्चों बात करेंगे। और आज की टॉपिक जो है प्यारे बच्चों वो है लॉजिक गेट, जिसे हम लोग तर्क द्वार कहते हैं। प्यारे बच्चों थोड़ी सी बीच में क्लासें डिसबैलेंस हो जा रही हैं, लगातार कंटिन्यू आ नहीं पा रही प्यारे बच्चों, उसके लिए हमको खेद है प्यारे बच्चों। आज हम जो है लॉजिक गेट के बारे में अध्ययन करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो आपको दो तीन काम है जरूर करना है प्यारे बच्चों। सबसे फर्स्ट काम है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और दूसरा काम है प्यारे बच्चों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और प्यारे बच्चों थर्ड काम है कि उन सभी दोस्तों, उन सभी मित्रों के पास वीडियो को शेयर कीजिएगा जो जो है इस लॉजिक गेट के जो टॉपिक है उसको रटते हैं, उसको समझने का प्रयास नहीं करते, उन सभी के पास आज की वीडियो शेयर कीजिएगा। और लास्ट में कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा आज की आज की क्लास क्या आपको इससे पहले कहीं प्राप्त हुआ था तो भी बताइएगा, अगर नहीं तो तो भी बताइएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं प्यारे बच्चों। सबसे पहला टॉपिक है लॉजिक गेट। प्यारे बच्चों सबसे पहले हम समझते हैं कि लॉजिक गेट क्या होता है। लॉजिक का मतलब होता है तर्क, लॉजिक का मतलब होता है प्यारे बच्चों तर्क, और गेट का मतलब होता है दरवाजा या द्वार। तो प्यारे बच्चों तर्क द्वार। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि लॉजिक क्या होता है। लॉजिक का मतलब होता है एक, मतलब हम कह दे कि एक जुआड़, एक प्रकार का व्यवस्था कि हम ये लॉजिक लगा रहे हैं प्यारे बच्चों। जैसे मैंने एक एग्जांपल है तो जो सारी चीजें मैं लिखा हूं इसको बताऊंगा, ये सारी चीजें आपके आगे वाली जो टॉपिक आने वाली ना उसमें बहुत मदद करेंगी। पूरे चैलेंज के साथ कहता हूं, कहीं भी आपको रट्टाफिकेशन वाला नियम नहीं बताऊंगा, पूरे एक एक लाइन टू समझाऊंगा, ध्यान से देखिए। सबसे पहले अगर मैंने कहा कि ये संबंध है, जैसे मैंने कहा कि जो लॉजिक होता है, जो लॉजिक गेट होता है, उनमें आपको दो चीजें ध्यान देना है। एक उनमें इनपुट होता है, एक आउटपुट होता है। एक इनपुट होता है, एक निवेशी होता है और एक निर्गत होता है प्यारे बच्चों। जैसे मैंने क्या कहा कि ये कोई लॉजिक है, ये कोई क्या है, लॉजिक है, ये क्या है, कोई लॉजिक है। लॉजिक ये है x इक्वल टू वाई है, x इक्वल टू वाई है। और एक लॉजिक ये है प्यारे बच्चों कि इसमें x not equal to y है। अब इनमें ध्यान देना, अगर मैंने एक इनपुट मान लिया दो और एक इनपुट क्या मान लिया तीन, अब ये, और एक इनपुट इधर मान लिया दो और एक इनपुट इधर मान लिया तीन। अब आपको प्यारे बच्चों यहां पर जो आउटपुट है वो S है और क्या है, नो है, और यहां पर आउटपुट क्या है, S है और क्या है, नो। अब आपको दोनों में केवल आपको संबंध बताना है, दोनों में आपको लॉजिक लगाना है कि देखो कि क्या ये जो दोनों इनपुट है दो और तीन, क्या ये दो तीन में जो आपने लॉजिक लगाया है x equal to y, अगर ये x है ये y है तो बताओ ये दोनों आपस में इक्वल है, ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है, तो आप क्या लगा दोगे, नो पे लगा दोगे, अर्थात जो आपको निर्गत मिलेगा वो नो मिलेगा, निर्गत जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, नो। ध्यान से देखा कि भाई इनपुट दो हो सकते हैं परंतु जो आउटपुट होता है ना वो आपको एक ही प्राप्त होता है। प्यारे बच्चों ये मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि लॉजिक क्या होता है। लॉजिक आपने क्या लगाया कि x इक्वल टू वाई है, परंतु हमने देखा कि ये दोनों आपस में y इक्वल नहीं है, इसलिए जो आउटपुट है वो क्या है, नो के बराबर। ये होता है प्यारे बच्चों लॉजिक। अब हम अगली स्टेप में समझें तो अगली स्टेप में लॉजिक क्या लगाया है कि अगली स्टेप में लॉजिक ये है कि जो x है वो नॉट इक्वल वाई है, x जो है वो नॉट इक्वल वाई है। तो आइए हम देखते हैं कि क्या दो और तीन आपस में इक्वल नहीं है, तो वही नहीं इक्वल है, तो ये बात सत्य है। तो यहां पर हमको क्या रिजल्ट मिलेगा, यस के रिजल्ट मिलेगा, अर्थात यहां पर ये बात सही है कि दो और तीन आपस में बराबर नहीं है। तो देखिए यहां पर आपको क्या मिला है, यहां पर भी आउटपुट एक ही मिला है और इनपुट क्या है, दो है। तो प्यारे बच्चों लॉजिक का मतलब होता है कि एक प्रकार का संबंध रखना, एक प्रकार के रिलेशन को व्यक्त करना। वो रिलेशन अगर सत्य है तो यस लग जाते हैं, अगर रिलेशन आपके गलत होते हैं तो नो का बात आ जाता है। अब प्यारे बच्चों उसी प्रकार हमारा लॉजिक गेट भी काम करता है। लॉजिक गेट केवल दो संख्या पे निर्धारित होती, दो अंकों पे कार्य करता है। वो दो अंक प्यारे प्यारे कौन से हैं जानते हो, जीरो और एक होता है। जीरो और एक, जीरो का मतलब होता है प्यारे बच्चों ऑफ, जीरो का मतलब होता है ऑफ और वन का मतलब होता है ऑन। वन का मतलब क्या होता है, ऑन। यानी जब किसी भी सर्किट में करंट जो है ऑन रहेगा तो हम वहां वन लिखेंगे, अगर करंट ऑफ रहता है तो हम जीरो दिखाते हैं। यानी कहने का मतलब है कि लॉजिक जो गेट होता है वो केवल दो अंकों पे आधारित होता है, जिसे हम द्विआधारी संख्या या बाइनरी नंबर भी कहते हैं। तो इतनी बात आपको समझना है और ये लॉजिक की बात होती है। अब आइए हम समझेंगे कि लॉजिक गेट क्या होता है। ध्यान से सबसे पहली लाइन देखिए क्या करा कि लॉजिक गेट एक ऐसा डिजिटल परिपथ होता है। अब आप समझ रहे होंगे कि भाई डिजिटल परिपथ क्या होता है, सर जी तो लिख दिए, बता ही नहीं रहे हैं कि डिजिटल परिपथ क्या। सब लिख लीजिए प्यारे बच्चों, सारी चीजें मैं बताऊंगा। डिजिटल परिपथ ऐसा होता है कि वह सर्किट एक ऐसा परिपथ जिसमें केवल दो स्तर उपलब्ध हो, एक आपका शून्य हो, एक आपका एक हो, एक आपका शून्य हो, एक आपका क्या हो, एक हो, अर्थात एक ऑन हो, एक क्या हो, ऑफ हो, वो क्या कहलाते हैं, डिजिटल परिपथ कहलाते हैं।
क्या आप समझ पाए इतनी बातें? अब ध्यान से समझिए आगे क्या करा कि जो कि निवेशी और निर्गत सिग्नलों के मध्य तर्क संबंध पर आधारित होता है। यही चीज हमने बताया, लॉजिक क्या करता है, रिलेशन को व्यक्त करता है, लॉजिक रिलेशन। अब ध्यान दो यहां निवेशी व निर्गत, निवेशी ये दोनों है और निर्गत आपका ये दोनों है, दोनों में से एक ही प्राप्त होता है प्यारे बच्चों। तो बोल रहा कि लॉजिक गेट एक ऐसा डिजिटल परिपथ होता है जो कि निवेशी और निर्गत सिग्नलों के मध्य तर्क संबंध पर आधारित होता है। इस प्रकार हम लॉजिक गेट को परिभाषित कर सकते हैं प्यारे बच्चों। अब ध्यान देना, लॉजिक गेट एक काम और कर सकता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना कि लॉजिक गेट अपने अंदर से इनपुट सिग्नलों को जाने भी देता है और इनपुट सिग्नलों को रोक भी सकता है। यानी हम दूसरे शब्दों में बोले कि लॉजिक गेट एक ऐसा गेट होता है जो कि अपने अंदर इनपुट को एंट्री करने की अनुमति देता है, इनपुट को प्रवेश करने की अनुमति देता है और आउट उसको इनपुट को रोकने की भी इसकी अधिकार होता है। यानी हम कह सकते हैं कि लॉजिक गेट में इनपुट सिग्नल प्रवेश भी कर सकते हैं और इनपुट सिग्नल को रोका भी जा सकता है। ये रही बात लॉजिक गेट की। प्यारे बच्चों, जो लॉजिक गेट होता है वो मूलतः कितने प्रकार का होता है प्यारे बच्चों? तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है। भाई लॉजिक गेट कितने प्रकार के होते हैं प्यारे बच्चों? तीन प्रकार का होता है। अब वो कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला होता है ओ आर गेट। सबसे पहला कौन सा गेट होता है प्यारे बच्चों? ओ आर गेट होता है। अभी हम इसकी पूरी डिटेल जानकारी आगे इसी क्लास में करने वाले हैं। सेकेंड गेट क्या होता है? AND gate. Second gate कौन सा होता है? AND gate. और थर्ड वाला कौन सा गेट होता है प्यारे बच्चों? नॉट गेट होता है। कौन सा गेट होता है? नॉट गेट होता है। एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं कि भाई गेट कितने प्रकार के होते हैं? मूलतः तीन प्रकार के होते हैं। गेट जो होते हैं ना, लगभग कितने प्रकार के होते हैं प्यारे बच्चों? तीन प्रकार के। सबसे पहला कौन सा होता है? ओ आर गेट। दूसरा कौन सा गेट होता है प्यारे बच्चों? दूसरा गेट कौन सा होता है? दूसरा गेट एंड गेट होता है। तीसरा कौन सा होता है? नॉट होता है। इन्हीं से मिला के और सारे गेटे बनाए जाते हैं, तो इस बात को ध्यान देना। चलिए अब कुछ ऐसे डिफिनीशन की हम चर्चा करेंगे जो कि आपको इन सभी गेटों को पढ़ने के लिए, इन सभी गेटों का अध्ययन करने के लिए जरूरत पड़ने वाली है। वो दो इंपॉर्टेंट परिभाषा कौन कौन सी है प्यारे बच्चों? एक है सत्यता सारणी, यहां पर हमने लिख के रखा है। एक क्या है? सत्यता सारणी। ध्यान से देखना, एक एक वर्ड को अच्छे तरीके से पढ़ लो प्यारे बच्चों। फिर आगे अभी हम जैसे ही ये गेट, ये गेट, ये तीनों गेट और इनसे बनने वाले गेटों को पढ़ेंगे तो वहां ये दोनों परिभाषा आप आराम से क्लियर हो जाएगा, वहां आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ध्यान से समझो क्या करा कि सत्यता सारणी किसी लॉजिक गेट की वह सारणी होती है, किसी लॉजिक गेट की वह सारणी होती है जो उस गेट के लिए सभी संभव निवेशी और संभव निर्गत के बीच संबंध को दर्शाती है। प्यारे बच्चों, अभी तक केवल इतनी लाइन आप क्लियर करो कि निवेशी और निर्गत के बीच सभी घटनाओं के संबंध को व्यक्त करने वाली टेबल ही ट्रू टेबल या सत्यता सारणी कहता कहलाता है। यानी प्यारे बच्चों, Input signal, output signal, input signal और आउटपुट सिग्नल के बीच के सभी रिलेशन को व्यक्त करने वाले, सभी संबंध को व्यक्त करने वाले ट्रूथ टेबल कहलाते हैं, अर्थात सत्यता सारणी कहलाता है। जितनी भी पॉसिबल हो सके, जितनी भी घटनाएं पॉसिबल होंगी, सारी घटनाओं के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन होगा, उन सभी रिलेशन को व्यक्त करने वाले टेबल को हम क्या कहते हैं? सत्यता सारणी कहते हैं प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखना, एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि सत्यता सारणी किसी लॉजिक गेट की वह सारणी होती है जो निवेशी और निर्गत के सभी संभव संबंध को दर्शाती है। क्या इतनी बातें आपकी क्लियर हो गई प्यारे बच्चों? अब हम अगली टॉपिक की चर्चा करेंगे, बुलियन व्यंजक। कौन सी टॉपिक होती है भाई? बुलियन व्यंजक। ध्यान से समझिएगा कि बुलियन व्यंजक का जो खोज किए थे वो जॉर्ज बुल नामक एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने बुलियन व्यंजक का खोज किया था। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए इसमें क्या करा कि वह व्यंजक जो दो बुलियन चरों के ऐसे संयोग को दर्शाता है जिससे एक नया बुलियन चर प्राप्त हो, वो बुलियन व्यंजक कहलाता है। यानी प्यारे बच्चों यहां कौन करा, निवेशी और निर्गत बीच में संबंध को व्यक्त कर रहा सत्यता सारणी। और इसमें क्या बता रहे हैं कि ये जो बुलियन चर लेंगे, जो बुलियन चर यानी जिनको हम इनपुट मानेंगे और आउटपुट पे, तो इनपुट और आउटपुट के बीच जो संयोग होगा, प्लस होगा, मल्टीप्लाई होगा कि माइनस होगा, कुछ भी हो सकता है, तो उनके संयोग को व्यक्त करने वाले बुलियन व्यंजक कहलाते हैं और जिनसे मुझे एक नया चर मिल जाता है प्यारे बच्चों। तो इन इसको भी अभी हम समझेंगे, जैसे ही हम इन सब गेटों को पढ़ेंगे ये सारी चीजें आपकी क्लियर होंगी प्यारे बच्चों। ध्यान से देखो क्या बोला कि वह व्यंजक जो दो बुलियन चरों के ऐसे संयोग को दर्शाता है जिससे एक नया बुलियन व्यंजक प्राप्त हो जाए या बुलियन चर प्राप्त हो, उसे हम बुलियन व्यंजक कहते हैं, बुलियन एक्सप्रेशन कहते हैं। ध्यान से देखिएगा इसकी कुछ वो तीन संक्रियाएं समझ लीजिए प्यारे बच्चों, तीन संयोग समझ लीजिए। एक आता है प्लस, एक आता है गुणनफल का चिन्ह जिसे मल्टीप्लाई कहते हैं या डॉट कहते हैं, और एक आता है माइनस का। प्यारे बच्चों ये इस आपकी स्टार पॉइंट है, ध्यान से समझिएगा आगे की सभी टॉपिकों को समझने के लिए। जो क्या करा कि बुलियन बीजगणित में जो योग चिन्ह होता है उन्हें हम आर कहते हैं। क्या कहते हैं? आर का नाम देते हैं प्यारे बच्चों। क्या नाम देते हैं? आर का, जिससे आपका पड़ा ओ आर गेट, जिससे आपका कौन सा गेट पड़ा प्यारे बच्चों? ओ आर गेट। भी मैं इसको बता रहा हूं। आगे देखिए, बुलियन बीजगणित में जो गुणन चिन्ह होता है उसे हम एंड सक्रिय कहते हैं। क्या कहते हैं? एंड क्या कहते हैं? एंड संक्रिया कहते हैं प्यारे बच्चों। एंड संक्रिया मतलब जब हमको गुणन की चिन्ह लगेगी तो उन्हें हम एंड कहेंगे, और जब ऋण का चिन्ह दिखाई पड़ता है जिसे हम बार कहते हैं उसको हम नॉट संक्रिया कहते हैं प्यारे बच्चों। जैसे मैंने क्या कहा कि अगर ऐसे लिखा दिखाई पड़ गया a plus B equal to Y, तो हम इसे ये नहीं पढ़ेंगे कि जैसे ये साधारण बीजगणित के रूप में पढ़ना होता प्यारे बच्चों तो हम इसे पढ़ते a plus B equal to Y, परंतु ऐसे नहीं पढ़ना है। यहां जो प्लस है वो किसको बताता है, आर को, तो इसे हम पढ़ेंगे A R A R B equal to Y, ये पढ़ा जाएगा प्यारे बच्चों। ए आर बी, ये जो प्लस है, ये जो प्लस है वो वहां आर को व्यक्त कर रहा, आर संक्रिया को व्यक्त कर रहा, तो A R B equal to Y, समझे आप, ये संक्रिया है। अगली संक्रिया देखो, एंड की क्या बात होती है कि एंड की जब बात आती है तो कुछ इस प्रकार हो जाए कि ए डॉट बी हो तो इसे हम क्या पढ़ेंगे, ए डॉट बी, तो ये गलत है, इसे हम ए डॉट बी नहीं पढ़ते प्यारे बच्चों। इसे जो ये डॉट है ना तो इसे हम एंड कहते हैं, क्या कहते हैं, एंड। तो A and B equal to Y, A and B equal to Y, ध्यान से समझिए। आगे अगला, जब कभी कभी क्या आ जाता है, बार आ जाता है, जैसे ये ये बार इक्वल टू वाई, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, इसको हम क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, इसको हम ये पढ़ेंगे कि यहां y equal to A bar नहीं कहेंगे या a bar a equal to y नहीं पढ़ेंगे, ऐसे नहीं पढ़ेंगे, इसे हम ये पढ़ेंगे नॉट, इसे क्या कहेंगे, नॉट, तो A not equal to Y, A A not equal to Y, ये नॉट का है, A not equal to Y मतलब यहां जो ए है वो आपका वाई के इक्वल नहीं है। ये प्यारे बच्चों आपकी जो चिन्ह है उनको पढ़ने का तरीका क्या है, उस प्रकार आप इसको समझ सकते हैं प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि अभी तक आपने ये सारी चीजें पढ़ा, ये सारी चीजें आपको समझ में आई होगी प्यारे बच्चों। अब हम शुरुआत करेंगे ओआर गेट, एंड गेट और नॉट गेट के बारे में समझेंगे। आइए हम उनको समझते हैं। उससे पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे बच्चों। अब हम समझेंगे ओआर गेट। तो प्यारे बच्चों अब हमने कहा था कि अभी जो गेट होते हैं वो आपके तीन प्रकार के होते हैं। उसका सबसे पहला जो होता है जिसे हम ओआर गेट कहते हैं, ये आपके पहले गेट के अंतर्गत आता है। आइए अब हम समझते हैं कि ओआर गेट क्या होता है प्यारे बच्चों। आपके एग्जाम में किस प्रकार क्वेश्चन पूछता है, किस प्रकार आपके यहाँ से बहुविकल्पी के प्रश्न बनते हैं, तो इसके बारे में हम बताते हैं जरूर प्यारे बच्चों। जैसे आपके एग्जाम में सिंबल दे देगा, प्रतीक बना के दे देगा और पूछेगा कि ये किस गेट का सिंबल है, या तो ओआर गेट का सिंबल पूछ सकता है प्यारे बच्चों, या सत्यता सारणी पूछ सकती है, बुलियन व्यंजक पूछ सकती है। तो ये एक एक नंबर वाले प्रश्न यहाँ से बन रहे हैं, तो ध्यान से समझना ओआर गेट क्या होता है। इसके लिए मैं एक सर्किट बना रहा हूं प्यारे बच्चों, उस सर्किट को ध्यान से समझिएगा, फिर उसके बाद इसकी परिभाषा हम बात करेंगे। ये एक कुंजी है प्यारे बच्चों, ये एक क्या है, कुंजी है। इसे हमने ए का नाम दे दिया। किसका नाम दे दिया प्यारे बच्चों, ए का नाम दे दिया।
और ये एक सेकेंड कुंजी बना दिए जिसका नाम मैंने क्या दे दिया, बी। और इन दोनों को, दोनों कुंजियों को किसी एक बंद सर्किट से हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, अब इन दोनों, इस पूरे सर्किट को हम क्या करते हैं, एक बैटरी से क्या कर देते हैं प्यारे बच्चों, ऐड कर देते हैं। एक बैटरी से क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। ध्यान से देखना, बस सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। ये प्लस हो गया, ये क्या हो गया, माइनस हो गया, और ये एक लगा दिए यहां पर। ध्यान ध्यान से देखिएगा, अब आपको क्या समझना है वो ध्यान से देखो। हमने कहा कि ओ आर गेट क्या होता है, ओ आर गेट आपका क्या है, ध्यान से समझिए, जिसमें दो या दो से अधिक इनपुट हो। ये क्या है प्यारे बच्चों, इनपुट है। ये भी आपका इनपुट है, क्या है, ये भी इनपुट है, और ये आपका क्या है, आउटपुट है। ये आपका क्या है, आउटपुट है। तो ध्यान से देखिएगा कि क्या होता है, ध्यान से देखिए कि वह गेट गेट वह गेट जिसमें दो या दो से अधिक इनपुट हो और एक आउटपुट होता है, वो कौन सा गेट कहलाता है प्यारे बच्चों, वो आर गेट कहलाता है। अगर हमको इसकी परिभाषा देनी है तो हम दे सकते हैं कि वह गेट, क्या प्यारे बच्चों, वह गेट जिसमें जिसमें दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक निवेशी हो, दो या दो से अधिक निवेशी हो, निवेशी हो, वह एक क्या होता है, एक निर्गत हो, एक निर्गत हो, वो क्या कहलाता है प्यारे बच्चों, वो आर गेट कहलाता है, वह आर गेट कहलाता है। ये है आर गेट की परिभाषा। ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, आर गेट क्या होता है, ध्यान से समझना कि वह गेट जिसमें दो या दो से अधिक निवेशी होते हैं और निर्गत सदैव एक होता है, वो आर गेट कहलाता है। आप यहां देख सकते हैं दो ठो इनपुट ए और बी है और एक आउटपुट वाई है जो कि आपने बल्ब के रूप में लगाया है। अब इसकी बात हम करते हैं, ये तो सर्किट है, इसको हमने समझाने के लिए बनाया है। अब इसकी हम बात करेंगे प्यारे बच्चों सत्यता सारणी, जिसे हम ट्रूथ टेबल कहते हैं। ध्यान से देखिएगा, अब इसकी हम सत्यता सारणी निकालेंगे प्यारे बच्चों। मुझे रटना नहीं है ना तो आपको रटना पड़ेगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। इसकी इंग्लिश क्या होती है प्यारे बच्चों, ट्रूथ टेबल होती है। क्या होती है, ट्रूथ टेबल। ध्यान से देखना, हमने क्या लिया, दो ठो निवेशी लिए हैं, तो दो निवेशी यानी एक में निवेशी का कॉलम बना देते हैं प्यारे बच्चों, और एक में एक में क्या बना देंगे, निर्गत का कॉलम बना देंगे। किसका बना देंगे, निर्गत का। ध्यान से देखिएगा, निवेशी और निर्गत। निवेशी में दो भाग कर देते हैं क्योंकि निवेशी की संख्या दो है। निवेशी में कौन कौन है, एक ए है और एक क्या है प्यारे बच्चों, बी है, और निर्गत में कौन है, वाई है। ध्यान से देखिएगा, आइए अब हम एक एक करके समझते हैं सत्यता सारणी। मैंने बोला था कि किसी भी गेट में, किसी भी गेट में केवल दो संख्याएं ली जाती हैं, वो दो संख्याएं कौन है, जीरो और एक। उन्हीं से हम शुरुआत करेंगे प्यारे बच्चों। एक बार आप ध्यान से समझ लीजिए, मैं एक बार फिर से लिख दे रहा हूं। जीरो का मतलब होता है ऑफ, जीरो का मतलब ऑफ और एक का मतलब होता है प्यारे बच्चों ऑन। इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब हमने क्या कहा कि जब इस बैटरी से करंट फ्लो होगा, जो कि इधर से इधर की तरफ प्रवाहित होगा, प्लस से माइनस की तरफ प्रवाहित होगा, अगर मैंने क्या कहा प्यारे बच्चों कि ए को हमने ऑन कर दिया, ए को भी ऑन किया और बी को भी ऑन किया, ए को भी ऑन रखा, बी को भी ऑन रखा, तो ऑन का मतलब होता है कि हम एक लिख दें प्यारे बच्चों, ए को, ए को भी ऑन किया और बी को भी ऑन किया, तो बताओ यहां से चलने वाली ये करंट इन दोनों पथों से होते हुए, इन दोनों इनपुटों से होते हुए जब इस निर्गत के पास पहुंचेगी तो ये बल्ब आपका क्या हो जाएगा, जलने लगेगा। ये बल्ब क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, जलने लगेगा, जिससे कि हमको निर्गत भी ऑन मिलेगा, निर्गत भी क्या मिलेगा, ऑन मिलेगा। क्यों? क्योंकि बल्ब जलने लगा ना प्यारे बच्चों, तो बल्ब तो बंद है नहीं, तो बंद होता तो हम जीरो लगाते, बल्ब आपका क्या हो गया, ऑन हो गया। ज्यों ही यहां से करंट गई, इन दोनों से होकर गुजरा और ये वाला करंट यहां तक पहुंचा, तो इसके कारण ये बल्ब क्या होता है, जलने लगता है प्यारे बच्चों। यानी पहले केस में ये बल्ब जो है क्या होता है, जलने लगता है, इसलिए हम वहां एक लिख देते हैं। अब रटने वाले आपको क्या बताएंगे, जानते हैं कि जब एक एक आता है तो वाई भी एक होता है प्यारे बच्चों। यार ऐसा कभी नहीं, आप समझो, सारी चीजें फील करो से हमको। अब देखो ये ए और बी हो गए। अब हम आगे बात करते हैं। इस बार मैं क्या करता हूं, ए को ऑफ कर देता हूं, ए को क्या कर देता हूं, ऑफ कर देता हूं। ए को ऑफ कर दिए तो यहां जीरो हो जाएगा और बी को हमने ऑन किया है। ए को ऑफ करके बी को हमने क्या कर दिया, ऑन कर दिया। मतलब कहने का मतलब है कि ए खुला है और बी क्या है आपका, देखिए ए हटा दिए, ए को ऑफ कर दिए, ए को बंद कर दिए और बी को क्या किए हैं, चालू किए हैं। तो प्यारे बच्चों सोचो कि यहां से अगर ये पांच एम्पियर की करंट फ्लो हो रही थी तो मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि दो एम्पियर की करंट अगर इधर गई होगी तो भाई तीन एम्पियर की करंट इधर गई होगी। मतलब कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि जब सर्किट आपकी पूर्ण होती है तभी जो है बल्ब जलेगा। तो ध्यान से देखना कि यहां से चलने वाली करंट इस वायर से होते हुए इस इस कुंजी के माध्यम से यहां होते हुए ऐसे ऐसे करके यहां तक पहुंच जाएगी और यहां से ये वाला यहां तक पहुंच जाएगा, जिसके कारण ये बल्ब आपका क्या होगा, जलने लगेगा। जिसके कारण बल्ब क्या हो जाएगा, जलने लगेगा। क्यों? क्योंकि इसको ऑफ करने से, इसको ऑफ करने से इधर वाली करंट यहां तक नहीं पहुंचेगी, परंतु जो इस वायर से करंट जा रहा है वो तो सर्किट को पूरा कर ही रहा है, तो बल्ब जलेगा ही जलेगा प्यारे बच्चों। तो भाई वाई भी हमारा क्या है, ऑन की स्थिति में मिलेगा।
इस बार मैं अगली केस में क्या करूंगा प्यारे बच्चों कि भाई ए को मैं ऑन कर दूंगा और बी को क्या कर दूंगा, ऑफ कर दूंगा। लिख दो, ए को हमने ऑन किया और बी को हमने क्या कर दिया, ऑफ कर दिया। ज्यों ही ए को ऑन किए बी को ऑफ किए तो भी देखिए प्यारे बच्चों ये वाला करंट इस वायर से होते हुए इस यहाँ बल्ब तक पहुंच सकता है, जिसके कारण ये बल्ब जलेगा और निर्गत भी हमारा क्या मिलेगा, वो नहीं मिलेगा। आगे लास्ट पोर्शन ध्यान से समझिए प्यारे बच्चों, अगली चीज समझिए। जब हमने क्या कहा कि दोनों को ऑफ कर देते हैं, दोनों को ऑफ कर देते हैं मतलब दोनों को जीरो के इक्वल कर दें, तो प्यारे बच्चों जब दोनों को ऑफ कर देंगे तो सोचो यहां से चलने वाली ये जो करंट है, प्लस वाली जो करंट है वो यहां तक जाके रुक जाएगी, क्योंकि यहां सर्किट आपका अधूरा है, सर्किट खा टूटा है, यहां से यहां तक करंट नहीं आएगा, यहां भी सर्किट पूर्ण नहीं तो इधर वाली करंट इधर पहुंच ही नहीं पाएगा, जिसके कारण ये जो बल्ब से निकलने वाला जो प्रकाश है वो बंद हो जाएगा, अर्थात निर्गत जो है आपको प्राप्त नहीं होगा, निर्गत भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, आपकी स्थिति हो जाएगी। तो प्यारे बच्चों इस गेट की ये सत्यता सारणी है जो कि आपके एग्जाम में कई बार पूछता है। अब आपको रटना सिखाया जाता है प्यारे बच्चों, रटना नहीं है केवल फिर भाई केवल सर्किट की मदद से समझ लें, हम आराम से उसको निकाल लेंगे प्यारे बच्चों। अब ध्यान से देखिएगा, इस गेट की बुलियन व्यंजक की बात करेंगे, इस गेट की क्या बात करेंगे, बुलियन व्यंजक। परंतु प्यारे बच्चों इसको हम थोड़ा सा समय ले रहे हैं आपका, उससे पहले मैंने बोला था कि ज्यों ही आपकी ये गेट पढ़ाऊंगा त्यों ही आपको सारी डेफिनेशन पता चलेगी। सत्यता सारणी की डेफिनेशन जरा सा बैक में जाओ, क्या कहता था, सोचो कि बोला था कि वह सारणी, वह टेबल जो इनपुट और आउटपुट के बीच सभी संभव घटनाओं को व्यक्त करता है, वही क्या कहलाता, सत्यता सारणी। देखिए प्यारे बच्चों ये इनपुट है, इनपुट की सभी घटनाएं और आउटपुट की सभी घटनाओं को व्यक्त कर रहा है। मतलब कहने का मतलब है वो बता रहा है कि जब हम एक एक रखे, मतलब दोनों ऑन थे तो हमको निर्गत भी ऑन मिला, जब एक ऑफ हुआ एक ऑन हुआ तो भी मुझे ऑन मिला। तो प्यारे बच्चों ये क्या बता रहा है, ये सत्यता सारणी तो बता रहा है सभी घटनाओं को व्यक्त कर रहा है ना, तो ये क्या कहलाती, सत्यता सारणी, ट्रूथ टेबल कहलाता है। अब हम बात करेंगे बुलियन व्यंजक का। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए, इन ए और बी में क्या संबंध है, इन ए और बी में क्या संबंध है। एक का मल्टीप्लाई एक से किए एक मिला, जीरो का मल्टीप्लाई एक से करेंगे तो क्या जीरो मिल रहा है, नहीं मिल रहा प्यारे बच्चों, यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ध्यान से देखना, इनकी जो बुलियन व्यंजक है वो y इक्वल टू है a plus b, y equal to कितना है a plus B.
ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, y इक्वल टू कितना है, a प्लस बी। परंतु हम लोगों के पढ़ने का तरीका गलत है। अभी हमने वीडियो में पहले ही बात किया था, इसे हम क्या पढ़ेंगे, y, इसे क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, a प्लस वाले चिन्ह को हम क्या कहते थे, r कहते थे। तो A R B equal to Y, इसे हम क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, इसको पढ़ेंगे A R B equal equal to Y. ये चीज हम यहां पढ़ेंगे A R B equal to Y. क्या आपकी इतनी बातें क्लियर हुई प्यारे बच्चों? उम्मीद है कि आपको इसकी बुलियन व्यंजक और सत्यता सारणी बिल्कुल समझ में आ गई होगी प्यारे बच्चों। अब हम बात करेंगे सत्यता सारणी और बुलियन व्यंजक के बाद लास्ट इसका प्रतीक, इसका सिंबल क्या होता है। ध्यान से देखिएगा, इसका जो सिंबल होता है प्यारे बच्चों वो आपको समझना होगा, प्रतीक जिसे कहते हैं। ध्यान से देखिए क्या होता है भाई, बात कर लें सिंबल की, तो इनमें दो ठो निवेशी होते हैं, दो ठो इनपुट होते हैं। एक इनपुट ये मान लीजिए ए और एक इनपुट ये मान लीजिए बी प्यारे बच्चों। फिर उसके बाद कुछ इसका नुम डिजाइन नुमा ये होता है तीर के जैसा ये, और एक क्या होता है, निर्गत होता है प्यारे बच्चों। एक को क्या होता है, निर्गत, ये वाई होता है। तो ये कौन सा गेट होता है, और गेट होता है। कौन सा गेट होता है प्यारे बच्चों, और गेट होता है। आई होप कि आपको ओ आर गेट बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अब हम बात करेंगे सेकंड गेट की। सेकंड गेट कौन था प्यारे बच्चों, एंड गेट था। एंड गेट क्या होता है, काफी समय ने आ, काफी समय तक आपने इंतजार किया कि आखिर एंड गेट क्या होता है प्यारे बच्चों, वो सारे समय समाप्त होते हैं। अब ध्यान से समझना एंड गेट क्या होता है, ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों। मैं एक सर्किट बना रहा हूं इसको समझाने के लिए, उस सर्किट के ऊपर ध्यान से देखिए, ध्यान लगाइएगा। इनमें मैंने एक इनपुट मान लिया और सेकंड वाला जो इनपुट है वो कुछ इस प्रकार मैंने नाम दे दिया, ये कोई सेकंड इनपुट हो गए। ध्यान से देखिएगा, ये दो इनपुट हो गए और इनको हमने क्या कर दिया, बैटरी से ऐड कर दिए प्यारे बच्चों। किससे ऐड कर दिए, बैटरी से ऐड कर दिए। ध्यान से देखिए, ये हमने बैटरी से ऐड किया, जिसका एक प्लेट प्लस है और सेकंड वाला प्लेट क्या है प्यारे बच्चों, माइनस है। अब आगे ध्यान से देखिएगा, हम लोग क्या किए कि इसको, इस परिपथ को क्या कर देते हैं प्यारे बच्चों, पूर्ण कर देते हैं। इस परिपथ को क्या कर देते हैं, पूर्ण कर देते हैं। ध्यान से देखिए, अब अगली स्टेप में हमने क्या किया, ये एक निर्गत लगा दिए, एक क्या लगा दिए, निर्गत, जो कि वाई हो गया। ध्यान से देखिए, ये दोनों, ये दोनों इनपुट है और ये क्या है प्यारे बच्चों, आउटपुट है। ये आपका आउटपुट जिसे आप निर्गत कहते हैं, क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, निर्गत। और ये दोनों, ये दोनों आपके क्या हैं, इनपुट हैं, ये दोनों आपके इनपुट हैं जिन्हें हम निवेशी कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, निवेशी कहते हैं। ध्यान से देखना यारो, ध्यान से समझना दोस्तों कि क्या होता है एंड गेट, क्या होता है। परिभाषा की जब बात आती है ना तो कितनी छोटी सी और मक्खन वाली परिभाषा बता रहा हूं, ध्यान से देखना कि जिसमें केवल दो ठो निवेशी हो, दो निवेशी, दो से ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी वह गेट जिसमें इनपुट दो हो और आउटपुट एक हो, वो कौन सा गेट कहलाता है, वो एंड गेट कहलाता है। याद रखना दोस्तों कि हम एंड गेट की परिभाषा क्या देंगे, जिसमें दो इनपुट और एक आउटपुट हो, दो निवेशी एक निर्गत हो, वो और कोई गेट नहीं, वो अपना वाला गेट एंड गेट कहलाता है। इसकी परिभाषा लिखना चाहो तो लिख देना दोस्तों, वह गेट जिसमें दो इनपुट, दो इनपुट व एक आउटपुट होता है, एक आउटपुट होता है, वो क्या कहलाता है, वह एंड गेट कहलाता है। कौन सा गेट कहलाता है प्यारे बच्चों, वह एंड गेट कहलाता है। इतनी बात आप समझे, इतनी बातें आपकी क्लियर हुई। वह गेट जिसमें दो इनपुट एक आउटपुट हो, उस गेट को हम एंड गेट कहते हैं। क्या आपकी इतनी बातें क्लियर हुई प्यारे बच्चों? इतनी बातें क्लियर हो गई, दो से ज्यादा इनपुट नहीं होना चाहिए। अब हम इसकी बातें करेंगे, इसके सत्यता सारणी की, ट्रूथ टेबल की बात करेंगे। चलिए ध्यान से देखते हैं इसकी सत्यता सारणी। याद नहीं करना है, याद नहीं करना है, ध्यान से देखिएगा। चलिए सारणी लिख लेते हैं। आइए अब अब हम इसके लिए दो ठो निवेशी बनाएंगे, क्योंकि निवेशी एक कॉलम खींच दिए, एक तरफ हमने बना दिया निवेशी का कॉलम और एक तरफ हमने क्या बना दिया, निर्गत का कॉलम। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, एक तरफ निवेशी एक तरफ निर्गत। अगर मैं आपसे बात करूं, निवेशी को भी दो भागों में हम बांट सकते हैं प्यारे बच्चों। वो निवेशी क्या है, एक ए है और एक क्या है, बी है। तो प्यारे बच्चों ये कोई एक निवेशी हो गई जो ए और बी, और जो निर्गत है वो क्या हो गया, वाई। ये आप इतनी बात समझे। चलो शुरुआत वहीं से करेंगे, क्योंकि कोई भी गेट हो वो तो केवल दो ही भाषाओं को समझता है, एक जीरो को और एक एक को, जीरो को हम कहते हैं ऑफ और एक को क्या कहते हैं ऑन। कोई भी गेट आ जाए, कोई भी गेट आ जाए, वो केवल दो भाषाओं को समझेगा, एक जीरो एक एक। जीरो का मतलब ऑफ, एक का मतलब ऑन। चलो सत्यता सारणी तैयार करते हैं। इस बार हम पहले शुरुआत करते हैं कि दोनों को ऑफ रखते हैं, दोनों को ऑफ रखते हैं प्यारे बच्चों। यानी कहने का मतलब है कि दोनों को ऑफ रखने का मतलब है कि इस बार दोनों की को, दोनों कुंजी को मैंने खोल के रखा है। तो बताओ इधर से जाने वाला जो करंट है वो यहाँ तक पहुंचेगा, फिर यहाँ तक जाएगा, आगे आ ही नहीं पाएगा, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से जुड़े नहीं हुए हैं, इसलिए ये करंट आगे नहीं पहुंच पाएगा। और एक केवल एक प्लेट से जाने वाले करंट से कभी बल्ब जलने वाला नहीं है। मतलब जब दोनों ऑफ हैं तो इस बल्ब से भी नहीं, बल्ब भी नहीं जलेगा। यानी कहने का मतलब है कि निर्गत भी हमको शून्य ही मिलेगा, निर्गत भी ऑफ मिलेगा। सेकेंड प्रोसेस की बात करेंगे। इस बार हमने क्या किया, ए को ऑन कर दिया, ए को हमने क्या कर दिया, ऑन कर दिया प्यारे बच्चों। ज्यों ही हमने ए को ऑन किया और बी को ऑफ किया, तो ध्यान से देखिएगा जो करंट थी वो यहां से चलते हुए, ये इस बार ऑन है तो यहां से होते हुए यहां तक आई, फिर यहाँ, फिर ये देखिए यहाँ बंद है, यहाँ खुला है, मतलब कहने का मतलब यहाँ बंद है तो यहाँ से करंट यहाँ तक नहीं जा सकती, यहाँ से यहाँ तक नहीं जाएगी, अर्थात आगे करंट इसके पास नहीं पहुंच पा रही, तो जो निर्गत है वो भी आपको नहीं प्राप्त होगा प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिएगा। अब हमने क्या किया, इस बार ए को ऑफ कर देते हैं और बी को क्या कर देते हैं, ऑन कर देते हैं। ए को ऑफ कर दिए, बी को क्या कर दिए, ऑन कर दिए। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, ज्यों ही आप ए को ऑफ करोगे करंट आपकी यहीं पर रुक जाएगी, बी को ऑन करने से कोई मतलब नहीं है, अर्थात इस बार भी निर्गत आपका नहीं जलेगा। आप इतनी बातें समझ रहे हो भाई, करंट जो जब दोनों प्लेटों से जाके यहाँ पहुंचेंगी तभी बल्ब जलेगा, जब तक नहीं पहुंचेगा तब तक बल्ब नहीं जलेगा और तब तक वाई शून्य आता रहेगा। अब लास्ट केस, जब हमने दोनों को क्या कर दिए, ऑन कर दिए, मतलब ए भी ऑन है और बी भी क्या है, ऑन है। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, इस बार केस में क्या है, ए भी ऑन है और क्या है, बी भी ऑन है, मतलब हमने ए को भी ऑन रखा है और बी को भी ऑन रखा है। तो इस बार क्या होगा, ए ऑन है बी ऑन है, तो ध्यान से देखना कि यहां से चलने वाला करंट ए से होते हुए बी से होते हुए यहां तक पहुंच जाएगा, तो ये बल्ब आपका जलने लगेगा, अर्थात निर्गत भी आपको क्या मिल जाएगा, एक मिल जाएगा। इस प्रकार वो आप ट्रूथ टेबल उसकी तैयार कर सकते हैं। किस गेट की, एंड गेट की। अगर हम बात करें प्यारे बच्चों, अगर हम बात करें एंड गेट की, बुलियन व्यंजक की, किसकी बात कर ले प्यारे बच्चों, बुलियन व्यंजक की। तो बुलियन व्यंजक क्या होता है, ध्यान से देखिए।
बुलियन व्यंजक इसकी क्या होगी, जो निर्गत है प्यारे बच्चों वो क्या है, वो y इक्वल टू क्या है, a प्लस बी। तो ये है प्यारे बच्चों इसकी बुलियन व्यंजक, जहां y क्या है, आपका आउटपुट है और a और b क्या है, इनपुट है। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों एंड गेट की जो है बुलियन व्यंजक होती है। सॉरी, यहाँ a प्लस बी नहीं होना चाहिए था, अगले वाले में a प्लस बी था ना, यहाँ तो क्या होगा, a डॉट बी होगा, ठीक। ये होता है प्यारे बच्चों इसकी जो बुलियन व्यंजक होता है वो a डॉट बी। इसे हम पढ़ेंगे क्या, इसे हम पढ़ेंगे क्या प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए, इसे हम पढ़ेंगे क्या, इसे क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, एंड पढ़ेंगे ना, क्या लिखेंगे, A and B, A and B, ध्यान से देखिएगा, A and B equal to equal to Y. ये नहीं पढ़ेंगे, ये हम यहां पर थोड़ा पढ़ेंगे कि A multiply B equal to Y, ऐसा नहीं पढ़ेंगे, A and B equal to Y, मतलब ए और बी दोनों वाई के इक्वल है, ऐसा नहीं कि एक वहां वहां क्या था, ए आर बी, ए भी वाई के इक्वल हो सकता है, बी भी वाई के इक्वल हो सकता है, परंतु यहां क्या है, ए एंड बी दोनों इक्वल है वाई के, ठीक, तभी हम वाई प्राप्त कर पा रहे हैं, नहीं तो नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं प्यारे बच्चों। ये बुलियन व्यंजक हो गई। अब मैं अगर इसके सिंबल की बात करूं, अगर मैं इसके क्या करूं, सिंबल की बात करूं, प्रतीक की बात करूं, तो इसमें केवल दो निवेशी होते हैं प्यारे बच्चों, इसमें क्या होते हैं, केवल दो निवेशी होते हैं, और इसकी आकृति कुछ इस प्रकार होती है, और एक क्या होता है प्यारे बच्चों, निर्गत होता है। ये ए और बी दो ठो निवेशी हो गए, और ये कौन सा गेट हो गया, एंड गेट हो गया। तो ये इसका क्या है प्यारे बच्चों, प्रतीक है, ये इसका क्या है, प्रतीक है, जिसे आप सिंबल का नाम देते हैं। ध्यान से देखिए, ये इसका प्रतीक, ये इसका बुलियन व्यंजक, ये सत्यता सारणी, ये इसकी सर्किट और ये इसकी परिभाषा, ठीक। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। अब हम बात करेंगे थर्ड गेट की। थर्ड गेट कौन सा है प्यारे बच्चों, नॉट गेट. तो प्यारे बच्चों हमारा जो तीसरा गेट होता है वो गेट कौन सा होता है, नॉट गेट. कौन सा गेट होता है प्यारे बच्चों, नॉट गेट. आइए अब हम समझते हैं कि नॉट गेट क्या होता है, जिसमें प्यारे बच्चों, जिसमें इनपुटों की संख्या कितनी हो, इनपुट केवल एक हो, इनपुट एक हो और आउटपुट भी क्या हो प्यारे बच्चों, एक ही हो, वो कौन सा गेट गेट कहलाता है, वो कौन सा गेट कहलाता है भाई, नॉट गेट कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं कि जिनमें निवेशी की संख्या, इसको अगर हिंदी में लिखना चाहें तो ये लिखा जा सकता है कि जिनमें निवेशी की संख्या एक हो और निर्गत भी एक हो, वो कौन सा गेट कहलाता है प्यारे बच्चों, वो नॉट गेट कहलाता है। क्या ये हो गया, ये निर्गत हो गई और ये आपका इनपुट हो गया, ये आपका आउटपुट हो गया प्यारे बच्चों, और ये जो हो गई ये आपकी इनपुट हो गई। ध्यान से देखना, हमने जैसा कि परिभाषा में ही बताया था कि नॉट गेट वह गेट होता है जिनमें इनपुट भी एक हो और आउटपुट भी एक हो, वो कौन सा गेट कहलाता है? नॉट गेट कहलाता है। इसकी अब सत्यता सारणी की बात कर ले प्यारे बच्चों। सत्यता सारणी, सत्यता सारणी क्या होती है? ट्रू टेबल होती है। क्या होती है? ट्रू टेबल होती है। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, ट्रू टेबल। अब आइए, अब आगे देखिए सत्यता सारणी। एक तरफ क्या बनाएंगे भाई? निवेशी बनाएंगे। क्या बनाएंगे? निवेशी। ध्यान से देखिएगा। और एक तरफ हम क्या बनाएंगे? निर्गत बनाएंगे। इस बार निवेशी को भी नहीं बांटना है न तो किसी को। क्यों? क्योंकि निवेशी भी अकेले हैं, तो ए और इधर क्या लगा दिए? वाई। चलिए समझते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। आपके लिए दो कॉलम तैयार है, दो स्थितियां होंगी, ध्यान से देखना, बिल्कुल ध्यान से देखो क्या होता है प्यारे बच्चों। यहां पर क्या होता है, सोचो जरा सा, सोचो कि क्या होता है कि अगर मैं ए को ऑन कर दूं, ए को ऑन कर दूं, तो सोचो यहां से जाने वाला करंट, वो सोचिए यहां से जाने वाला करंट यहां से होते हुए ऐसे करते हुए ऐसे करते हुए ऐसे करते हुए इधर से इधर होते, ये पूर्ण रूप से परिपथ हो जाएगा। अगर मैं बोलूं यहां एक मैं बल्ब लगा दूं प्यारे बच्चों, तो ये बल्ब, ये वाला बल्ब जलने लगेगा, परंतु आपका जो ये निर्गत आप लगाए हो ये बल्ब आपका यहां पर नहीं जलेगा, यानी यहां आप मिलेगा। ठीक, जैसे ही ए को हमने ऑफ किया, ज्यों ही ए को ऑफ किया तो सोचिए यहां से जाने वाला करंट यहां तक जाएगा, फिर लौट जाएगा प्यारे बच्चों, और यहां से जाने वाला करंट यहां तक, तो मतलब ये बल्ब नहीं जलेगा, तो ये क्योंकि ये सर्किट पूर्ण नहीं होगी, तो यहां से जाने वाला करंट आगे जाएगा प्यारे बच्चों, वो जाएगा यहां, ये यहां से जाके यहां, जिसके कारण वाई आपका जलने लगेगा, जिसे हम क्या कहते हैं, वाई की ऑन स्थिति होती है। तो ये सत्यता सारणी होती है। अब हम इसकी बात करेंगे भाई बुलियन व्यंजक की। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? बुलियन व्यंजक। तो ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, बुलियन व्यंजक क्या होता है। बुलियन व्यंजक होता है कि ए का उल्टा ही है प्यारे बच्चों, अर्थात हम A not equal to Y ये पढ़ेंगे बुलियन व्यंजक की बात। इसकी बुलियन व्यंजक, इसे क्या पढ़ेंगे? नॉट. क्या पढ़ेंगे? नॉट. ये जो बार है ये नॉट पढ़ेंगे, not A equal, not A equal to Y, ये है, ऐसे हम ये पढ़ेंगे। ये बुलियन व्यंजक, वो सत्यता सारणी। अब इसकी अगर हम बात कर ले सिंबल की, किसकी बात कर ले प्यारे बच्चों, सिंबल की, तो ध्यान से देखना इसकी सिंबल क्या होता है, इनमें एक को निवेशी होता है, चलो मान लीजिए एक निवेशी होता है, और कुछ एक क्या होता है, निर्गत होता है। ये निवेशी मान, ये निवेशी, ये निर्गत, और कौन सा गेट हो गया प्यारे बच्चों, नॉट गेट. कौन सा हो गया, नॉट गेट, ये हो गए। इस प्रकार आपका नॉट गेट भी क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। उम्मीद है कि आपको अभी तक ये तीनों गेटें समझ में आई होगी। थोड़ी सी टाइम और दे दो प्यारे बच्चों, आपके दो गेट और बचे हैं, इंपॉर्टेंट गेट हैं जो कि इन्हीं गेटों के संयोजन से बनाया जाता है। एक नंद गेट, एक नॉर गेट। एग्जाम में कई बार पूछा नंद गेट और नॉर गेट, तो आइए हम उनकी चर्चा करते हैं। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो प्यारे बच्चों हमारा अगला जो गेट है वो क्या है, वो अगला गेट है नंद गेट। कौन सा गेट है प्यारे बच्चों, नंद गेट। ध्यान से समझना, यहां पर आपके दो गेटों को जोड़ा गया है, एक एंड गेट और एक नॉट गेट. तो हम कह सकते हैं कि एंड और क्या प्यारे बच्चों, एंड और नॉट, क्या एंड और नॉट गेट का संयोजन ही, गेट के संयोजन को ही क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना, क्या कहते हैं, एंड और नॉट गेट के संयोजन को कौन सा गेट कहते हैं, कौन सा गेट कहते हैं प्यारे बच्चों, नंद गेट कहते हैं। समझिएगा जरा सा, यहां आपको समझना जरूरी है कि नंद गेट क्या होता है प्यारे बच्चों। एंड और नॉट, एंड और नॉट गेट के संयोजन को हम नंद गेट का नाम देते हैं। किस गेट का नाम देते हैं प्यारे बच्चों, नंद गेट का नाम देते हैं। क्या आपकी इतनी बातें क्लियर हो गई? इतनी बातें आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? बिल्कुल। अब ध्यान से देखना क्या होता है कि एंड को हम नॉट से प्लस कर देते हैं, तो यहां एंड में दो इनपुट लिया ए और बी, जिसके एक निर्गत को दिखा वाई डैश। वास्तव में ये जो वाई डैश है ये नॉट के लिए इनपुट का काम कर रहा है और ये आपका आउटपुट है। ये दोनों क्या है, ये दोनों आपके इनपुट है और ये आपका क्या है, आउटपुट है। इन्हीं दोनों गेटों को अगर हम एक साथ बनाना चाहे तो उसको हम इस प्रकार बना सकते हैं, दो इनपुट और नंद लगा दिए बीच में लॉजिक, और प्यारे बच्चों एक निर्गत दिखा दे वाई। इसकी इंपॉर्टेंट बात होती है भाई ट्रूथ टेबल समझना, सत्यता सारणी समझना। चलिए सत्यता सारणी भी हम बिल्कुल आसान भाषा में निकालेंगे। सबसे पहले निवेशी लिखते हैं, क्या लिखते हैं प्यारे बच्चों, निवेशी, ठीक, और एक कॉलम में बना देते हैं, इधर निर्गत बना देते हैं, इधर बनाते हैं प्यारे बच्चों निर्गत, ठीक। अब ध्यान से देखिएगा निर्गत में क्या होता है कि निर्गत में क्या होगा और निवेशी में क्या होगा, ध्यान से देखिए। अब क्या होगा, यहां पर दो भागों में डिवाइड किए, निवेशी में ए और बी है और निर्गत को भी दो भागों में डिवाइड कर दो, एक में वाई डैश है और एक में वाई है, ये बात है, वाई डैश और एक में वाई है। ध्यान से समझिएगा, ये जो निर्गत है ये एंड के ऊपर है ए डॉट बी और इसका जो है वो नॉट का है, तो नॉट क्या है तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, ए एंड बी का नॉट लग जाएगा, ये होगा निर्गत। अब ध्यान से समझो कि हम इसके ट्रू टेबल को कैसे फाइंड आउट करेंगे, रटना नहीं है, कुछ भी हो जाए बस। चलो ध्यान से देखो, अब केवल मुझे इतनी दे-, कुछ देर के लिए मुझे समझ लो कि यहां से यहां यही तीन कॉलम भरने, चौथा कॉलम मैं आपको एक ट्रिक से भरना बताऊंगा। देखो ए को हमने ऑन किया, अब ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, इन इतनी ये तीन कॉलम भरने के लिए हमने सर्किट बनाया। ध्यान से देखो हमने क्या किया कि ए को ऑफ रखा, ए को ऑफ रखा और बी को भी ऑफ रखा। तो प्यारे बच्चों ध्यान से बताइए, ए को ऑफ किए बी को ऑफ किए, मतलब इनका इनसे जुड़ाव नहीं, इनका इनसे जुड़ाव नहीं, तो यहां से जाने वाला जो करंट होगा प्यारे बच्चों, यहां से जो जाने वाला करंट होगा जिसके कारण जो आपकी वाई होगी वो आपकी नहीं जलेगा। मतलब कहने का मतलब है प्यारे बच्चों, एक समय के लिए समझो, ध्यान से देखना दोस्तों, ध्यान से, एक यहां पर मैं क्या बना दूं, एक बल्ब बना दूं, ये वाई डैश है वो वाई है। अब आप बताओ, जब ए से भी करंट नहीं फ्लो होगा, बी से भी करंट नहीं फ्लो होगा, क्या ये वाई डैश जलेगा? नहीं जलेगा। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, तो ये नहीं जलेगा, ये जीरो प्राप्त होगा। परंतु अगले कॉलम को ध्यान दो तो यहां से चलने वाली करंट जो है यूं जाएगा यूं, और यहां से जाने वाला करंट यूं जाएगा, तो ये वाला सर्किट पूरा हो जाएगा, तो वाई आपका ऑन होगा, वाई आपका क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि प्यारे बच्चों वाई डैश है ए एंड बी के इक्वल, परंतु जो वाई है वो ए एंड बी के not equal, मतलब उल्टा है प्यारे बच्चों। अगर यहां शून्य होगा तो यहां एक होगा, यहां ऑफ होगा तो यहां ऑन होगा, यहां ऑन होगा तो यहां ऑफ होगा। इस बात को समझना फुल तरीके से समझो प्यारे बच्चों। अगर मैंने कहा कि इसको ऑन कर देते हैं भाई, इसको ऑफ कर देते हैं, ध्यान से देखो, हमने इसको ऑन किया है भाई, ए को कनेक्ट कर देते हैं तो चलो यहां से जाने वाली करंट इससे होते हुए यहां तक आएगी, फिर वाई के पास, वाई डैश के पास नहीं पहुंचेगा, अर्थात ये बल्ब नहीं जलने वाला है। अब बताओ ये वाली करंट यहां से होते हुए ऐसे ऐसे यहां गई, यहां से होते हुए यहां ऐसे गई, तो भी ये जलेगा प्यारे बच्चों, तो ये भी आपका ऑन हो जाएगा। देखिए इसका अपोजिट ही आ रहा है। इस बार हम क्या किए कि ए को ऑफ कर दिए प्यारे बच्चों और बी को क्या कर दिए, ऑन कर दिए। इस बार हमने क्या कहा कि भाई ए को ऑफ किए बी को ऑन किए, मतलब ए का कनेक्शन हटा दिए और बी को क्या कर दिए, ऑन किए। तो बताओ बी को ऑन कर दिए, भाई करंट तो आएगा पहले यहीं, यहीं से नहीं जाने पाएगा तो बी को ऑन करने से क्या मतलब है, मतलब करंट आगे नहीं जाएगा, ये बल्ब नहीं जलेगा, नहीं जलेगा तो ये भी शून्य प्राप्त होगा और ये आपका क्या हो जाएगा, एक। क्यों एक होगा, क्योंकि करंट आपका यहां से यहां तक पहुंच जा रहा है, इसलिए ये बल्ब जल रहा है, ये नहीं जल रहा है। अब लास्ट स्थिति में क्या करते हैं कि इस बार हम लोग क्या करते हैं भाई, दोनों को ऑन कर देते हैं, दोनों को ऑन कर देते हैं, मतलब इसको भी वन इसको भी वन, मतलब ए को भी कनेक्ट कर दिए बी को भी। तो जैसे ही ए और बी ऑन हुए तो ये सर्किट पूर्ण हो गया और ये जो वाई डैश है ये बल्ब जलने लगेगा। तो प्यारे बच्चों यहाँ एक प्राप्त हो जाएगा। परंतु आप देखिए जो ही ये बल्ब जलने लगेगा तो सर्किट पूर्ण हो जाएगी, तो करंट यहीं घूमने फिरने लगेगी, आगे नहीं जाएगा, जिसके कारण ये बल्ब आपका नहीं जलेगा। तो भैया इसका क्या हो जाएगा ये। तो इस प्रकार हम इसकी सत्यता सारणी को लिख सकते हैं। इसको हम दूसरे शब्दों में भी सत्यता सारणी लिख सकते हैं डायरेक्टली। कैसे प्यारे बच्चों, वो डायरेक्टली ये है कि हम एक तरफ क्या कॉलम बना दे निवेशी का, और एक तरफ कॉलम क्या बना दे निर्गत का। निवेशी में दो डिवाइड कर दे ए और बी, और निर्गत में कुछ नहीं, y equal to in A and B not, ये वाला लास्ट वाला कॉलम लिख दिए। अगर मुझे इस रूप में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखना प्यारे बच्चों। ए जीरो होगा, ये जीरो होगा, तो ये एक मिला है, जीरो जीरो एक, बीच वाली लाइन छोड़ दो बस। आगे अगले में क्या एक जीरो, तो यहां भी आपका एक मिला है। अगले में क्या हुआ प्यारे बच्चों, जीरो और एक मिला है तो भी आपको यहाँ एक मिला है। परंतु जब हमने यहाँ एक एक रखा है तो यहाँ क्या मिला है, जीरो मिला है। इस प्रकार इसकी सत्यता सारणी आप ये भी लिख सकते हैं, ये भी बता सकते हैं। तो इस प्रकार हम नंद गेट को समाप्त करते हैं। उम्मीद है कि आपको नंद गेट जरूर समझ में आया होगा। ये प्यारे बच्चों इसका सिंबल है, ये इसका प्रतीक है, याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और किसी ने अभी तक आपको बताया नहीं ये सारी चीजें, एक स्क्रीनशॉट ले लो प्यारे बच्चों। अगर अभी तक आपने वीडियो को शेयर नहीं किया होगा दोस्तों तो एक बार जबरदस्त सभी प्यारे बच्चों सभी दोस्तों के पास शेयर एक बार जरूर कीजिए। लास्ट टॉपिक इस physics की और इस क्लास की लास्ट टॉपिक नॉर गेट। तो प्यारे बच्चों अब आपकी अगली हेडिंग है, वो कौन सी हेडिंग है प्यारे बच्चों? नॉर गेट। कौन सा गेट है? नॉर गेट। ध्यान से देखना, इस प्रकार का गेट का निर्माण दो प्रकार के गेटों को मिलाकर किया जाता है, एक और होता है एक नॉट होता है प्यारे बच्चों। यानी हम कह सकते हैं इसकी परिभाषा ओ आर गेट और ओ आर और नॉट, ओ आर और नॉट गेट के संयोजन को, गेट के संयोजन को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? ओ आर और नॉट गेट के संयोजन को क्या कहते हैं? नॉर गेट कहते हैं। कौन सा गेट कहते हैं प्यारे बच्चों? नॉर गेट कहते हैं। क्या आपकी इतनी बातें क्लियर हो गई? ध्यान से समझ लो यारो, ध्यान से समझ लो प्यारे बच्चों। मैंने क्या बताया कि भाई आर और नॉट गेट का संयोजन नॉर गेट कहलाता है। अब आगे हम बात करते हैं इसके सिंबल की। तो ध्यान से देखिए, ये और हो गया जिसमें दो इनपुट होता है, आर इधर हो गया, इनका जो आउटपुट है वो वाई डैश है और इन दोनों को मिलाकर जो आउटपुट है वो वाई है। इसके सिंबल को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, इस प्रकार भी बना सकते हैं। अब हम इसकी किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? सत्यता सारणी की। किसकी बात करते हैं प्यारे बच्चों? सत्यता सारणी। तो ध्यान से देखना, सत्यता सारणी की चर्चा करते हैं तो एक तरफ क्या बना लेते हैं भाई? निवेशी। एक तरफ क्या बना लेते हैं प्यारे बच्चों? निवेशी। चलिए निवेशी को एक भाग में कर दिए और एक तरफ बना लेते हैं निर्गत। चलिए निवेशी में भी दो भाग हो गए, एक हो गए ए, एक हो गए बी। ध्यान से समझिए आगे, एक निर्गत में भी दो भाग बना लो प्यारे बच्चों, एक है वाई डैश इक्वल टू क्या होगा? ए आर बी, यही था। और एक में आपका क्या है प्यारे बच्चों? एक में आपका वाई है जो कि ए ए आर या हम कह दें negated A R B equal to Y, ये है। ध्यान से देखो, ये आपके लिए टेबल हमने तैयार कर लिया। केवल अब इसको क्या करना भाई, भरना है इसको, या ध्यान से समझिए। अगर मैंने कहा कि जब हम ए ना आए तो ध्यान देना, पहले आप ओ आर गेट का तैयार कर लो। ओ आर गेट में क्या होता था प्यारे बच्चों, ओ आर गेट में क्या होता था ध्यान से देखिए, जब ए भी ऑफ रहता था बी भी ऑफ रहता था तो ये भी आपका क्या होता था, ऑफ रहता था। इस बात को ध्यान दो। आप कहोगे सर कैसे, भाई कितनी बार मैं बताऊं, सर्किट मैंने बताया था कि क्या होता है प्यारे बच्चों। सर्किट हम लोगों ने इसका इस प्रकार बनाया था ना, ऐसे करके ऐसे, ये आपका ए था और ये आपका क्या था बी, इसको पुड़ करके इसको हम लोगों ने यूं लगाया था, फिर उसके बाद ये सेल बैटरी थी और यहीं पर निर्गत लगाकर एक वाई जोड़ देते हैं, ठीक। ये ए था, ये बी था। जब हमने ए और बी को ऑफ किया तो ये बल्ब जलने वाला नहीं है, क्योंकि ये प्लस से जाने वाली करंट यहाँ तक नहीं पहुंचेगा। तो ध्यान से देखना, यहाँ पर जीरो प्राप्त होगा, यहाँ क्या प्राप्त होगा, जीरो, ठीक। अब हमने ए को ऑन किया, ज्यों ही ए को ऑन करेंगे प्यारे बच्चों, ए को ऑन करेंगे तो कर आपका सर्किट जो है पूर्ण हो जाएगा यहाँ से होते हुए ये वाले सर्किट, जिसके कारण ये बल्ब जलने लगेगा। बी को ऑफ किए हैं तो भी, बी को आपने ऑफ किया, ए को ऑन किया तो वाह ये आपका एक प्राप्त होगा, क्योंकि ये बल्ब जलेगा प्यारे बच्चों। अब अगले प्रोसेस में ए को ऑफ किए, बी को क्या कर दिए ऑन, मतलब यहां से कनेक्शन हटा के हमने इनको कर दिए, तो ये वाला सर्किट तो पूर्ण नहीं होगा, परंतु ये वाला जो सर्किट यहां से यहां तक है ये पूर्ण हो जाएगा, जिसके कारण ये बल्ब जलने लगेगा। तो यहाँ भी एक प्राप्त होगा प्यारे बच्चों। अगला हमने क्या किया कि ए और बी को दोनों को ऑन कर दिए, ए और बी को दोनों को ऑन किया तो दोनों को ऑन किए तो भी तो ये बल्ब जलेगा। तो ये हो गया आर गेट का, क्या हो गया प्यारे बच्चों, आर गेट का। अब यहां से आपको ये समझना है, ये तो आर गेट हो गया। अब जो अगला निर्गत है वो y इक्वल टू करा ए एंड ए और बी निगेटेड है। निगेटेड का मतलब होता है इसका अपोजिट, जीरो का अपोजिट क्या हो जाएगा एक, और एक का अपोजिट जीरो जीरो जीरो। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार इसकी आप क्या तैयार कर ले तो सत्यता सारणी, इसकी बुलियन व्यंजक लिखना हुआ तो क्या लिखेंगे भाई, बुलियन व्यंजक क्या होता है ध्यान से समझिए। बुलियन व्यंजक होगा y इक्वल टू ए, क्या कहेंगे इसे, ए एंड बी होता ना, A R B negated, negated A R B equal to Y, ये होगा, इसे हम ये पढ़ेंगे negated negated A R B equal to Y, ये हो गया बुलियन व्यंजक। ये रही नॉर गेट की सत्यता सारणी, ये रही नॉर गेट की परिभाषा, ये रहा सिंबल प्यारे बच्चों। इसका आप एक स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं उम्मीद करता हूं प्यारे बच्चों कि आज की जो लॉजिक गेट पूरी क्लास थी वो आपको अच्छे तरीके से मैं समझा पाया हूंगा। अगर कहीं पर कोई भी गलती हुई होगी या आपको कहीं नहीं समझ में आया होगा प्यारे बच्चों, तो कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। हाँ, अब आपकी जितनी भी physics की क्लासें आएंगी वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन होंगे, जितने भी न्यूमेरिकल होंगे और ज्यादा से ज्यादा अनसॉल्व आपके सॉल्व कराए जाएंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक मजेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप वीडियो देखिए प्यारे बच्चों और एंजॉय कीजिए और दोस्तों के साथ इस वाली वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student.